दोस्तों, सोचा चलते चलते एक ज्ञान की बात आपको बता दूं। इस बार का Abel Prize 2023 announce कर दिया गया है और ये जो Abel Prize दिया गया है ये अर्जेंटीनियन अमेरिकन साइंटिस्ट या प्रोफेसर आप कह लीजिए Luis Cafarelli को दिया गया है। Luis Cafarelli को जो प्राइज़ दिया गया है ये नॉन लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन इस वर्क के लिए दिया गया है। अगर Abel Prize की मैं बात करूं तो Abel Prize को मैथमेटिक्स का नोबेल प्राइज़ भी हम कंसीडर कर सकते हैं। 1899 में सोफस ली ने सबसे पहली बार इस चीज़ को प्रपोज किया था कि Abel Prize बनना चाहिए, लेकिन किसी कारणवश ये डिले हो गया और फाइनली 2002 में नॉर्वेनियन पार्लियामेंट ने इसको अनाउंस किया कि अब से आपका Abel Prize को डिक्लेयर किया जाएगा। तो 2003 में पहली बार Abel Prize दिया गया और ये Abel Prize Norwegian mathematics Niels Henrik Abel के नाम पर है।